Hello students, welcome to chemical science. और बच्चों आज का हमारा टॉपिक एक इम्पॉर्टेंट नेम रिएक्शन है जिसका नाम है oxymercuration demercuration reaction. Okay, तो बहुत फेमस रिएक्शन है एल्कीनों की, oxymercuration demercuration reaction. ठीक है, देखिए तो इसमें जो मेन रोल मैं आपको इसके जो नाम रखा है ना रिएक्शन का नाम मर्क्यूरेशन, तो मैं आपको बताता हूँ। देखिए आपने देखा कि मर्क्यूरिक एसिटेट है ना, तो एक एसिटिक एसिड का सॉल्ट ले लेते हैं, मर्करी सॉल्ट ले लेते हैं। ठीक है, एसिटिक एसिड मतलब हमारा CH3 C double bond O O acetate, अगर नेगेटिव कर दूंगा तो इसको बच्चों मैं यहाँ पे जोड़ देता हूँ Hg के साथ, which is mercury metal, ये देखिए। ठीक है, तो इसे बोलते हैं बच्चों मर्क्यूरिक एसिटेट। ठीक है, या आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो Hg और O CO CH3 का होल ट्वाइस। ठीक है, तो ये भी आपका क्या है, मर्क्यूरी एसिटेट। क्लियर है? ओके, तो रिएक्शन का नाम मर्क्यूरेशन, oxymercuration demercuration. ठीक है, तो बच्चों टू स्टेप में रिएक्शन कंप्लीट होगी। पहले स्टेप में क्या होगा कि मर्क्यूरेशन मींस मर्क्यूरिक एसिड का एडिशन होगा, एंड then second step में हम इसको क्या करेंगे, इसको रिमूव करेंगे। तो उस स्टेप का नाम है बच्चों डीमर्क्यूरेशन। ठीक है, और वो हम उसके लिए किसी एक रिड्यूसिंग एजेंट की हेल्प ले लेंगे। ठीक है, चलिए इसको मैं हटाते हैं और रिएक्शन स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों एल्किनों की बहुत फेमस रिएक्शन है। देखिए ये रहा बच्चों आपकी एक alkene R CH and double bond CH2। ठीक, और हम इसमें लेते हैं, आपको मैंने बता दिया है Hg O CO CH3 का होल ट्वाइस, और साथ में बच्चों हम लेते हैं इसके water, and then second step में हम यहाँ पे लेते हैं NaBH4। ठीक है, रिड्यूसिंग एजेंट सोडियम बोरोहाइड्राइड। ठीक है, और जो प्रोडक्ट हैं इसके प्रोडक्ट बच्चों इसमें अल्कोहल्स फॉर्म होंगे और फॉलो करेंगे वो मार्कोनिकॉफ के रूल को। ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका CH and again CH3, यहाँ आ जाएगा बच्चा आपका OH। ठीक है, देखिए क्या बन गया, 2 डिग्री अल्कोहल। आपने पढ़ा होगा ना मार्कोनिकॉफ रूल में नेगेटिव पार्ट रिएजेंट का उस कार्बन में अटैच होता है जहां पे हाइड्रोजन कम होते हैं। ठीक है, तो मैंने बिल्कुल वो कर दिया है, क्लियर है। चलिए अब बच्चों इंपॉर्टेंट है इसकी मैकेनिज्म, है ना, तो इसकी मैकेनिज्म कैसे करते हैं, इसकी मैकेनिज्म में थोड़ा सा फोकस करेंगे आप लोग। देखिए ठीक है, तो बच्चों मैकेनिज्म में क्या है, सबसे पहला स्टेप, स्टेप 1 क्या होगा, जो मर्क्यूरिक एसिटेट है ना, ये हमारा ब्रेक होगा। ठीक है, लाइक Hg O CO और CH3। ठीक है, मर्क्यूरिक एसिटेट ब्रेक होगा, आपको पता है ब्रेक कहाँ से होगा, ये बॉन्ड मेटल और ऑक्सीजन के बीच का बॉन्ड टूटेगा और दोनों इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो जाएंगे हमारे ऑक्सीजन के पास, और ये बन जाएगा हमारा CH3 COO Hg positive and plus O CO CH3 negative. Clear है? ठीक है, then step 2 देखिए, अब स्टेप 2 में क्या होगा कि जो हमारी एल्कीन है ना, अपने एल्कीन ले लेते हैं like CH and double bond CH2। ठीक, एल्कीन में हमारा जो है पार्ट ऑफ रिएजेंट अटैच होने वाला है, आपको दिख रहा है यहाँ पर ये क्या है, एक Hg positive वाला पार्ट बना है और एक हमारा बना है ऑक्सीजन पे माइनस चार्ज। ठीक है, तो आपको पता है एल्कीन्स are electron rich है ना, तो वो मेटल जिसमें प्लस चार्ज है वो आके इससे अट्रैक्ट हो जाएगा पहले स्टेप में, तो ये हमारा बन जाएगा Hg O CO and CH3। ठीक है, और आप इसका अटैक करा दीजिए कहाँ पर, मेटल का कार्बन के साथ। अच्छा, कौन से कार्बन के साथ कराना है आपको भी पता है। देखिए, अगर आप राइट हैंड साइड वाले कार्बन में मेटल को अटैच कराते हैं तो इसमें होना चाहिए negative, yes it should be negative, और उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इस बॉन्ड को राइट हैंड साइड को ब्रेक करना पड़ेगा। मींस यहाँ पर माइनस, तभी यह Hg plus के साथ क्या हो पाएगा, बॉन्डिंग हो पाएगा, और इस कार्बन में प्लस चार्ज अपीयर हो जाएगा और वो प्लस चार्ज 2 डिग्री होगा। यस, और 2 degree carbocation is more stable. और अगर इसके अगेंस्ट मैं इसको यहाँ अटैच करा देता हूँ तो यहाँ पर प्लस चार्ज अपीयर हो जाएगा, वो 1 डिग्री हो जाएगा तो वो लेस स्टेबल। यस, तो हम क्या करते हैं बच्चों, इसको कॉर्नर वाले पे, राइट हैंड साइड वाले पे अटैच करने वाले हैं। तो देखिए CS क्या है, यहाँ पे R लिया था मैंने, तो R ले लेते हैं। ठीक है, देखिए ये रहा बच्चों आपका R CH and single bond CH2 और CH2 के साथ मैंने लगा दिया यहाँ पर Hg, और Hg के साथ ऑलरेडी जो जुड़ा है कौन, OCO CH3। Clear है ना? ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट स्टेप। अच्छा देखिए यहाँ पर क्या आ गया आपका बच्चों, प्लस चार्ज है ना, लेकिन ये प्लस चार्ज क्या है ना, ये ब्रिज्ड कार्बोकैटायन बनाता है। ब्रिज कार्बोकैटायन मेटल है, मेटल के पास इलेक्ट्रॉन्स की कोई कमी होती नहीं है, तो ये इसके साथ ऐसे अट्रैक्शन में रहता है, तो इसका प्योर पॉजिटिव नहीं, स्लाइटली पॉजिटिव चार्ज रहता है, है ना। अगर आप चाहो तो आप इसको इसकी रेजोनेटिंग फॉर्म भी बना सकते हो, एक ड्रॉ करके, लाइक कंप्लीटली चिपका दीजिए आप Hg को, और कंप्लीटली चिपकने में Hg के ऊपर क्या आ जाएगा, प्लस चार्ज आ जाएगा, फुली प्लस चार्ज अपीयर हो जाएगा। ठीक है, Then step third, अब स्टेप थर्ड में हमें क्या करना है, ले लीजिए इसको RCH slightly positive CH2 HgO CO and CH3, ठीक है। अब इसमें बच्चों आप अटैक कराइए किसका, HOH means water का, लाइक this, ठीक है। कहाँ अटैक करेगा आपको समझ में आ गया होगा, उस कार्बन में जहां पे प्लस चार्ज अपेयर हो रहा है, है ना। बच्चों इसको हटा देते हैं, ठीक है। आपने अगर नोट कर लिया हो तो आप इसको रिमूव भी कर सकते हो, ओके, ठीक है, ओके। तो क्या होगा, अटैच हो जाएगा बताइए इस कार्बन पे। अब ये बॉन्ड यहाँ से कंप्लीटली ब्रेक और ऑक्सीजन का नया बॉन्ड कार्बन के साथ फॉर्म हो जाएगा और ये हमारा बन जाएगा like CH2 HgO CO and CH3, और यहाँ आ जाएगा बच्चा हमारा O H and H with positive charge, ठीक है। अपने ऑक्सीजन ने अपना लोन पेयर को यूज किया है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाया है, है ना। तो अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे बच्चों हम लोग, अब इसमें से एक H को हटाइए, रिमूव करिए H positive, और उसके दोनों इलेक्ट्रॉन आप ऑक्सीजन को देने हैं, ठीक है। तो हमारी जो स्पीसीज बनेगी ये बनेगा हमारा बच्चों HgO CO CH3 and यहाँ पर क्या आ गया बच्चों हमारा OH। Clear है, नीचे तक कवर हो रहा है क्या, ठीक है, ठीक है ना। तो ये आपका बन गया। अब हमारा एक स्टेप और है बच्चों, इसमें मैं ऊपर वाले किसी स्टेप को रिमूव कर रहा हूँ, स्टेप 1 और 2 को हटा देना है, ठीक है। अगर आपने नोट कर लिया है तो चलिए then okay, ठीक है। अब आ जाएगा हमारा स्टेप 4। स्टेप 4 में क्या हो रहा है आपको पता है, अब हमें इस मेटल को हटाना है यहाँ से। ये एक्चुअली में ये वाला जो स्टेप था ये मर्क्यूरेशन स्टेप था, because इसमें मर्क्यूरिक एसिटेट ऐड हुआ था, ठीक है। और अब मैं जो स्टेप कर रहा हूँ वो क्या है, डीमर्क्यूरेशन। डीमर्क्यूरेशन मतलब इस मर्क्यूरिक एसिटेट को मुझे यहाँ से रिमूव करना है, लाइक, ठीक है। तो ये रहा R CH OH CH2 Hg O CO and CH3, ठीक है। तो उसके लिए बच्चों मैं एक रिड्यूसिंग एजेंट, क्योंकि मुझे इसको हटाना होगा तो यहाँ पे मुझे कार्बन को हाइड्रोजन देने होंगे, है ना, तभी तो वो बैलेंस हो पाएगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पर एक रिड्यूसिंग एजेंट NaBH4 को यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। NaBH4 reducing agent है, हाइड्रोजन प्रोवाइड करेगा और ये इस बॉन्ड को ब्रेक कर देगा। और इसमें एक इंपॉर्टेंट बात आपको याद रखनी होगी, देखिए क्या बच्चों, जो OH ग्रुप आया है आपने देखा वो ऊपर की साइड से आया हुआ है, है ना, और जो उसके बाद Hg group remove होके H आएगा वो कहाँ से आएगा, इसमें यहाँ पर H भी है, वो कहाँ से आएगा, नीचे की साइड से आएगा, ठीक है। यहाँ से बॉन्ड टूटेगा ना, तो ये हमारा बच्चों ये आएगा। It's clear, समझ में आई बात? तो आपको बस इसमें एक ग्रुप याद रखना होता है कि जो हमारा यहाँ पर एडिशन हुआ ना वाटर का, ओवरऑल देखा जाए तो एल्कीन में वाटर का एडिशन हुआ, लेकिन कैसा एडिशन हुआ बच्चों, एंटी एडिशन हुआ। यस, that's anti, क्या हुआ, एंटी एडिशन हुआ। क्लियर है, देख लीजिए एक बार अच्छे से, ठीक है। तो आपको ये यहाँ पर याद रखना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको क्या पता वो आपसे इसकी स्टीरियोकेमिस्ट्री भी पूछ ले, जरूरी नहीं है बट मे भी पूछ सकता है, अगर आप पूछेंगे तो आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। तो ये रहा बच्चों इस रिएक्शन का कंप्लीट मैकेनिज्म, और आपने कंप्लीट रिएक्शन देखी एंड विद कंप्लीट मैकेनिज्म। और मैं आपको इसकी स्टीरियो को थोड़ा सा कंफर्म करा देता हूँ एक बार और, देखिए कैसे। आप चाहे तो यहाँ तक भी कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो इससे आगे भी जा सकते हैं, ठीक है। देखिए कैसे, जैसे एक क्वेश्चन ले लेते हैं बच्चों, क्वेश्चंस के थ्रू मैं इसको समझूंगा तो शायद से ज़्यादा अच्छा रहेगा। लाइक जैसे बच्चों मैंने यहाँ पर एक साइक्लोहेक्सीन ले ली, यहाँ पर मेरा कोई अल्काइल ग्रुप are लगा हुआ है और यहाँ पर मेरा ड्यूटीरियम लगा है, ठीक है। और मैं चाहता हूँ कि मैं इसमें रिएजेंट मैंने डाल दिया है, रिएजेंट आपको पता है HgOCOCH3 का होल ट्वाइस, साथ में H2O and then NaBH4, ठीक है, ये रहा। चलिए बताइए अब क्या करना है आपको, इसमें प्रोडक्ट बनाना है विद स्टीरियो केमिस्ट्री, ठीक है। देखिए कैसे बनेगा बच्चों, मैं बताता हूँ आपको। अच्छा, आपको इतना तो पता है ना कि यहाँ से डबल बॉन्ड ब्रेक होगा, एक यहाँ और एक आइटम यहाँ आके आपका अटैच होने वाला है, और OH कहाँ अटैच होगा और H कहाँ अटैच होगा ये भी आप समझते हो। एक्चुअली में आपने मार्कोनिकॉफ और ये सारी चीज़ें पढ़ ली हैं अगर, तो फिर भी मैं बता देता हूँ। जो OH है बच्चों यहाँ ऐड होता है जहाँ पर हाइड्रोजन कम है, और यहाँ पर एक हाइड्रोजन है, एक्चुअली में हाइड्रोजन है, ड्यूटीरियम है, ठीक है। आइसोटोप मैंने यहाँ पे यूज़ किया है ताकि आपको अबव और बिलो का पता चले। देखिए अब क्या होगा, तो मैं यहाँ क्या करूँगा, ये मैंने OH लगा देना है, है ना। तो अब आपको इतना समझना है कि सर अगर आपका यहाँ पे R लगा हुआ है ना, देखो अभी तो ये क्या है, प्लेनर ज्योमेट्री है, ट्राइगोनल प्लेनर, तीनों बॉन्ड ऑन the plane है। लेकिन जब मैं यहाँ पे फोर्थ ग्रुप ऐड करूंगा इस बॉन्ड को ब्रेक करके, तो ये ज्योमेट्री कन्वर्ट हो जाएगी टेट्राहेड्रल में, और टेट्राहेड्रल में फिर आपको अबव और बिलो को देखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये तो रिंग है, रिंग तो क्या है, ऑन the plane. तो जैसे सपोज अगर मेरा जो OH ग्रुप है वो बैक साइड से अटैच होता है R के, तो ये क्या है अबव, तो वो कहाँ चला जाएगा बच्चों, OH कहाँ जाएगा, बिलो the plane, ठीक है। और H कहाँ जाएगा, D के पास, ठीक है। तो H वो कैसे अटैच होगा, तो देखिए अब मैंने आपको क्या बताया, आने वाले जो ग्रुप्स हैं क्या होते हैं, OH और H क्या होते हैं, एंटी। तो अगर ये बिलो से आया है तो दूसरा H कहाँ से आएगा, वो अबव से आ जाएगा बच्चों, कहाँ से आ जाएगा, अबव से। तो यहाँ पर मैंने ये डाल दिया ड्यूटीरियम, सॉरी हाइड्रोजन, और यहाँ पर जो हमारा पहले से था वो क्या था, ड्यूटेरियम। क्लियर है? तो आपको थोड़ा बहुत स्टीरियो केमिस्ट्री क्लियर हुई होगी। क्या देखा आपने, देखिए जो आने वाले ग्रुप्स हैं कौन कौन से हैं, एक OH है, मैं इसको डिफरेंट कलर से शो कर देता हूं। एक कौन सा है, OH, कहां से आया OH, बिलो से, तो हाइड्रोजन कहां से आया, अबव से, ठीक है। और यहां पर कौन था बच्चों, पहले से ड्यूटेरियम था, ठीक है। और ये क्या हो जाएगा आपका, ये तो ऑलरेडी था। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि दोनों जो ऐड होने वाले जो दोनों ग्रुप हैं वो क्या होने चाहिए, एक दूसरे के एंटी होने चाहिए। आपकी इच्छा, आप इसको ऐसे कर लीजिए, अगर आपका मन ना करे ऐसे तो आप इसको ऐसे ही बना सकते हो। अब इस बार आप OH को यहाँ दिखा दीजिए और R यहाँ चला जाएगा, है ना, और यहाँ फिर क्या आ जाएगा आपका D, और OH H कहाँ से आ जाएगा बच्चों, बिलो the plane आ जाएगा। देखिए OH कहाँ से आया, अबव the plane, तो H कहाँ से आएगा, बिलो the plane. Clear है ना, समझ में आया? तो बच्चों ये हमारी कंप्लीट मैकेनिज्म, ठीक है, oxymercuration demercuration reaction with mechanism. बस आपको नोट करने वाली बात यहाँ पर है कि ये एंटी एडिशन करते हैं, ठीक है। तो स्टीरियो केमिस्ट्री के टर्म्स में आपसे पूछ सकता है। चलिए।